चलिए अब हम आपकी जो एक्सरसाइज आपकी 14.1 चल रही है, चौदह दशमलव एक प्रश्न वाली जो चल रही है, उसका क्वेश्चन नंबर पाँच तक हमने कर लिया था। क्वेश्चन नंबर छः से अपन देखते हैं और छः और सात को इसमें अच्छे से समझेंगे, ठीक है। ये बहुत सारांश है इस पार्ट का, यदि आप बात करो ना तो ये जड़ है ये सवाल दोनों, क्योंकि दोनों स्टेप को आपने समझ लिया तो पूरे सवाल आप खुद सॉल्व कर पाओगे। पूरे कराऊंगा वैसे, ठीक है, घबराना नहीं है, चिंता नहीं करना है, चिंतन करो यानी मेहनत करो, केवल ध्यान से देखो, है ना। तो चलिए क्वेश्चन नंबर छः को हम पहले समझते हैं, देखते हैं। देखिए छठा क्वेश्चन है, एक थैले में केवल नींबू की महक वाली मीठी गोलियां है। कौन सी गोली है उसमें? केवल नींबू वाली, ठीक है। मालिनी बिना थैले में झाके उसमें से एक गोली निकालती है। इसकी क्या प्रायिकता होगी कि वो जो गोली निकाल रही है, ना जाने कितनी है उसमें, अपने को नहीं पता है, पर सारी की सारी कैसी है? नींबू वाली है, ध्यान रखना, कौन सी? नींबू वाली, ठीक है। तो इसकी क्या प्रायिकता होगी कि वहां निकाली गई गोली एक संतरे की महक वाली होगी। अब लो भैया, ये तो बात कहां से कहां तक पहुंच गई। अरे नींबू वाली तो पूरी है, तो संतरे की कहां से निकलेगी? तो हम कहेंगे कि भैया नींबू चूंकि थैले में, यहां पर लिख लिया पहले ही, चूंकि थैले में नींबू की महक वाली गोलियां है, संतरे वाली नहीं, इसलिए भाई साहब ये तो असंभव घटना हो गई, और असंभव घटना की प्रायिकता शून्य होगी। लिख दोगे पक्का? ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नींबू की महक वाली गोली, हाँ नींबू की महक वाली गोली तो है उसमें पूरी की पूरी, तो कोई सी भी गोली निकालेगी, एक गोली तो नींबू की निकलेगी, यानी कि संभव है, संभव है तो लिख देना है, चूंकि थैले में नींबू की महक वाली ही गोलियां है, इसलिए संभव घटना होने की प्रायिकता कितनी होगी? एक होगी, ठीक है, इतना कर।